हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने ही channel math kingmaker concept पे फोकस। आज हम पढ़ने वाले हैं symmetry के बारे में। <clears throat> तो symmetry का मतलब क्या होता है उसके बारे में सीखेंगे। देखिए symmetry, जैसे ये कोई रेक्टेंगल है, ठीक है, ये एक रेक्टेंगुलर शेप है, <clears throat> तो क्या ये सिमेट्रिकल है या नहीं है, इसको कैसे बताएंगे कि सिमेट्रिकल है कि नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ हमें क्या देखनी है कि क्या इस रेक्टेंगुलर पेपर को मैं इस तरह से फोल्ड कर सकता हूँ कि ये दो हाफ में डिवाइड हो जाए और उसके दोनों हाफ एक दूसरे के बराबर देखने में लगे। या जैसे देखो, मान लो मैं इसको इस तरह से फोल्ड कर देता हूँ, तो इस तरह से जब मैंने इसको फोल्ड किया अलोंग इट्स लेंथ, ये रेक्टेंगल की लेंथ है और ये रेक्टेंगल की ब्रेथ है, ठीक है। तो मैंने इसको फोल्ड किया अलोंग द लेंथ, तो जब मैंने इसको अलोंग द लेंथ फोल्ड किया है तो ये एंड इस ये जो पोर्शन है ऊपर वाला हाफ जो पोर्शन है वो नीचे वाले हाफ को पूरी तरह से ढक लेता है, ठीक है। और इधर से भी देखोगे आप तो ये वाला पोर्शन इसको पूरी तरह से ढक लेता है। तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो पेपर है हमारा ये सिमेट्रिकल पेपर है, ठीक है। तो अब दूसरी तरह से भी क्या हम इसको फोल्ड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर हम इसको लेंथ वाइज फोल्ड करें, देखो इसको मैं यहाँ से फोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। तो अब ये इसका जो अपर हाफ है, ये अपर हाफ और ये लोअर हाफ, तो ये दोनों क्या एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं? बिल्कुल करते हैं। इधर से ये इसको ढक लेता है, इधर से ये इसको ढक लेता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो रेक्टेंगुलर पेपर है दैट इज सिमेट्रिकल, ठीक है। symmetry का मतलब होता है कि कोई शेप है हमारे पास, क्या उस शेप को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं जिससे कि लेफ्ट शेप या राइट शेप दोनों एक जैसी लगे, या अपर शेप और लोअर शेप दोनों एक जैसी लगे। मतलब उसको हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली क्या हम डिवाइड कर सकते हैं दो पोर्शन में, तो उसको बोलते हैं हम सिमेट्रिकल शेप्स, ठीक है। कुछ और शेप्स के बारे में देख लेते हैं, प्रैक्टिकली मैं आपको समझाऊंगा। जैसे ये हमारे पास क्या है, स्क्वायर पेपर है एक, ठीक है, ये स्क्वायर पेपर है, ओके। तो अब हम इसको फोल्ड करके देखते हैं क्या ये एक दूसरे को जो है ओवरलैप करते हैं, क्या एक दूसरे को ढक लेते हैं। तो जैसे देखो मैंने इसको फोल्ड किया, तो फोल्ड करने के बाद क्या है कि आपको एक पोर्शन नहीं दिखेगा, मतलब इधर से देखोगे तब भी एक ही पोर्शन दिखेगा, इधर से देखोगे तब भी आपको एक ही पोर्शन दिखेगा। इसका मतलब क्या है कि ये सिमेट्रिकल पेपर हुआ, ठीक है। अब मैंने इसको इस तरह से फोल्ड किया था, अब मैं इसको इस तरह से फोल्ड कर लेता हूँ जैसे हमने रेक्टेंगल को फोल्ड किया था, है ना। अब भी देखिए आपको क्या दूसरा पोर्शन दिखाई दे रहा है? बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है। इधर से देखो पीछे वाला पोर्शन दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसको हम कहेंगे कि ये पेपर जो है सिमेट्रिकल है, ओके। अब क्या और किसी तरीके से भी हम इसको फोल्ड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर हम इसको डायगोनल के अलोंग फोल्ड कर लें तो ये देखो पीछे वाला पोर्शन आपको बिल्कुल नहीं दिखेगा, इसमें भी आपको पीछे वाला पोर्शन बिल्कुल नहीं दिखेगा, ठीक है। दो डायगोनल होते हैं स्क्वायर के पास, तो अभी हमने इसको इस डायगोनल के अलोंग फोल्ड किया, अभी हम इसको इस डायगोनल के अलोंग फोल्ड करके देख लेते हैं। तो जब इसको इस डायगोनल के अलोंग फोल्ड करोगे तब भी आपको इसके पीछे वाला पोर्शन नहीं दिखेगा। तो हम कह सकते हैं कि ये जो रेक्टेंगल है, ये जो स्क्वायर है हमारा, ये भी सिमेट्रिकल शेप का है, इसको भी सिमेट्रिकल कहते हैं। ठीक है, ओके। अभी हम देखते हैं ये हमारे पास क्या है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। ठीक है, आइसोसेलेस ट्रायंगल कैसा होता है, जिसमें उसकी दो साइड जो है इक्वल होती हैं, तीसरी साइड इक्वल नहीं होती है। ठीक है, तो ये एक ट्रायंगल है हमारे पास जिसमें ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों इक्वल हैं। ठीक है, तो अब इसको भी फोल्ड करके देखते हैं। तो इसको अगर मैं इसकी बेस के बेस से फोल्ड कर दूं, ठीक है, इसका बेस है ये, तो इस बेस को मैं इस तरह से फोल्ड कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको इसके पीछे वाला पोर्शन नहीं दिखेगा, इसमें भी आपको इसके पीछे वाला पोर्शन नहीं दिखेगा। इसका मतलब क्या है कि ये जो आइसोसेलेस ट्रायंगल है इट इज़ आल्सो सिमेट्रिकल. ठीक है, अब जैसे अब देखो इसको मैं फोल्ड करके देखता हूँ किसके अलोंग, इसकी मीडियन के अलोंग इसको मैं फोल्ड करके देख लेता हूँ। एक मीडियन तो ये है, तो इसके अलोंग फोल्ड करके देखा तो ये आपको सिमेट्रिकल लगा, लेकिन क्या इसको मैं इस तरह से फोल्ड कर दूं तो क्या ये भी सिमेट्रिकल होगा? अभी देखिए यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है, है ना, ये पीछे वाला पोर्शन इसका थोड़ा सा दिखाई दे रहा है। इसका मतलब क्या है कि ये इसके अलोंग जो है सिमेट्रिकल नहीं है। ठीक है, ओके। अभी हम देखते हैं एक इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल देखो ये छोटा सा है थोड़ा सा, बट आई थिंक ये समझ में आ जाएगा। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल लिया है मैंने एक। तो अब इस इक्विलेटरल ट्रायंगल को हम फोल्ड करके देखते हैं। देखो यहाँ से फोल्ड किया तो आपको पीछे वाला पोर्शन नहीं दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब हमने इसको दूसरी मीडियन के अलोंग फोल्ड किया, इस तरह से फोल्ड कर लिया, अभी भी क्या है आपको केवल एक ही पोर्शन दिखाई दे रहा है। ठीक है, उसके पीछे वाला पोर्शन दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि अब अगर मैं इसको किसी भी मीडियन के अलोंग फोल्ड कर रहा हूँ तो आपको पीछे वाला पोर्शन नहीं दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो अब आई होप कि symmetry का जो कंसेप्ट है आपको क्लियर हुआ होगा। अभी देखो हम क्या देख रहे हैं इसमें, चलो एक इंग्लिश लेटर को भी देख लेते हैं। एक इंग्लिश लेटर है हमारे पास एच। ठीक है, क्या ये एच जो है सिमेट्रिकल है? देख लेते हैं इसको। हम इसको यहाँ पे फोल्ड कर देते हैं। तो फोल्ड करने के बाद क्या है आपको देखो पीछे वाला पोर्शन नहीं दिख रहा है, पीछे वाला पोर्शन नहीं दिख रहा है, इधर से भी नहीं दिख रहा है, इधर से भी नहीं दिख रहा है, इसको ये ओवरलैप कर ले रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि ये एच लेटर भी आपका सिमेट्रिकल है। क्या इसका दूसरा भी तरीका हो सकता है फोल्ड करने का? बिल्कुल है। अगर इसको मैं इस तरह से फोल्ड कर लेता हूँ तो क्या दिख रहा है इसमें आपको, पीछे वाला जो पोर्शन है इसका दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब है कि ये जो है सिमेट्रिकल लेटर है, ठीक है। अब लेकिन एक चीज़ आती है कि भाई हम इनको अपने हिसाब से फोल्ड कर दे रहे हैं, लेटर्स को, पेज को अपने हिसाब से फोल्ड कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे आपने एक पैटर्न देखा होगा कि जिस लाइन के अलोंग हम इसको फोल्ड कर रहे हैं वो एक पर्टिकुलर लाइन होती है, और उस लाइन का नाम क्या है? उस लाइन का नाम होता है लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। जैसे अभी देखो तो अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई कितने लाइन ऑफ symmetry हो सकते हैं किसी शेप के। तो जैसे मैंने आपको दिखाया रेक्टेंगल, ठीक है, ये रेक्टेंगल मैंने आपको दिखाया था, तो रेक्टेंगल में कितने लाइन ऑफ symmetry होते हैं भाई? हम इसको एक तो इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं, दूसरा हम इसको इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं। तो कितने लाइन ऑफ symmetry, मतलब कितने तरीके से हम इसको फोल्ड कर सकते हैं, कितनी लाइन होती है जिनके अलोंग ये सिमेट्रिकल होता है, ठीक है। तो इसमें रेक्टेंगल में कितनी लाइन ऑफ symmetry हुई? दो लाइन ऑफ symmetry हुई। एक आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry हो जाएगी, एक आपकी वर्टिकल लाइन हो जाएगी, ठीक है। तो दो लाइन ऑफ symmetry होती है, ओके। तो अब जरा थोड़ा सा पिक्टोरियल डिस्प्ले भी देख लेते हैं बोर्ड के ऊपर। ये आपके पास इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल मैंने अभी आपको बताया कि इक्विलेटरल ट्रायंगल को हम चाहे तो ऐसे फोल्ड कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे फोल्ड करेंगे तो भी ये एक दूसरे को ओवरलैप करेंगे, और अगर इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे तो भी ये इसको एक दूसरे से ओवरलैप हो जाएंगे, और इसको जो है ऐसे फोल्ड करेंगे तो भी एक दूसरे को ओवरलैप कर देंगे। तो इसमें कितनी लाइन ऑफ symmetry हो गई? जितनी लाइंस के अलोंग हम इसको फोल्ड कर सकते हैं और पीछे वाला पोर्शन हमें ना दिखे, उसको कहते हैं उसकी लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। उस लाइन को जिसके अलोंग पेपर को फोल्ड करने पे पीछे वाला पोर्शन छिप जाता है, दोनों तरफ से छिपना चाहिए, दोनों एक दूसरे को ओवरलैप कर लेते हैं, that line is called as line of symmetry. तो ये हो जाएगी इसकी लाइन ऑफ symmetry. तो कितनी लाइन ऑफ symmetry हो गई इसमें total? One two three, three line of symmetry हो गई। ये आपके पास है एक स्क्वायर, स्क्वायर में कितनी लाइन ऑफ symmetry हो गई? देखो एक तो हम इसको इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं, है ना, तो वन लाइन ऑफ symmetry कितनी हो गई? वन टू और थ्री। इसमें पहले तो हम इसको इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं, दूसरा हम इसको इस तरह से भी फोल्ड कर सकते हैं, तो दो लाइन ऑफ symmetry हो गई। तीसरा हम इसको जो है इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं, तो थ्री लाइन ऑफ symmetry हो गई। चौथा हम इसको इस तरह से भी फोल्ड कर सकते हैं, तो इसमें लाइन ऑफ symmetry कितनी हो गई? टोटल फोर हो गई, ठीक है, ओके। अभी देखिए आपके पास क्या है, एक पेंटागन है। तो पेंटागन में कितनी लाइन ऑफ symmetry हो जाएंगी? देखो पहली चीज़ हम इसको इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं, है ना, इस तरह से फोल्ड करोगे तो भी एक दूसरे को ये छुपा लेगा, ओवरलैप हो जाएगा। तो इसमें लाइन ऑफ symmetry नंबर वन, ठीक है। दूसरी लाइन ऑफ symmetry क्या हो जाएगी, अगर इसके मीडियन से इसके मिडिल पॉइंट से इसका जो है ये हम मिलाएंगे तो एक लाइन ऑफ symmetry ये बनेगी, तो एक लाइन ऑफ symmetry आपकी ये हो जाएगी, ठीक है। आपको क्या करना है कि एक वर्टेक्स मिलाना है और उसको सामने वाले जो साइड पड़ेगी उस साइड के मिडिल पॉइंट से मिलाना है, तो ये हो जाएगी इसकी लाइन ऑफ symmetry. तो कितनी लाइन ऑफ symmetry हो गई इसमें, टू लाइन ऑफ symmetry हो गई, ठीक है। सिमिलर फैशन में फिर क्या करना है आपको, ये जो वर्टेक्स है इस वर्टेक्स से इसकी जो सामने वाली साइड है उसको मिडिल पॉइंट को मिला देना है, ठीक है। तो यहाँ कितनी लाइन ऑफ symmetry हो गई, थ्री लाइन ऑफ symmetry हो गई, ठीक है। और अब ये वाला वर्टेक्स पकड़ो, इसके मिडिल वाला पॉइंट मिला दो आप इसको, तो ये हो गया आपका, तो ये हो गई फोर्थ लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। और भी बचा एक वर्टेक्स, ये बच गया, इस वर्टेक्स को सामने वाली साइड के मिड पॉइंट से मिला दोगे तो ये मिड पॉइंट है इसका, तो इससे इसको मिलाया आपने तो ये हो जाएगी fifth of line of symmetry. तो आपने क्या देखा कि किसी पेंटागन के अंदर रेगुलर पेंटागन, रेगुलर पेंटागन मतलब उसकी जो पांच की पांच साइड है वो सारी की सारी साइड उसकी इक्वल है। तो अगर हम रेगुलर पेंटागन को चेक करें तो उसकी लाइन ऑफ symmetry कितनी आ गई, फाइव लाइन ऑफ symmetry आ गई, ठीक है। अब बात करते हैं हेक्सागन की। तो हेक्सागन की लाइन ऑफ symmetry कितनी होंगी, अगर उसको हम सामने सामने के वर्टेक्स को मिला दें तो ये देखो, अगर हम इसको इस तरह से डिवाइड कर दें तो पहली लाइन ऑफ symmetry, अगर इसको फोल्ड करते हैं पेपर को तो एक दूसरे को ढक लेंगे, तो इसकी हो गई पहली लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। दूसरी लाइन ऑफ symmetry, ये देखो इसके सामने वाला वर्टेक्स और इसके सामने वाला वर्टेक्स, हमने इसको दोनों को एक दूसरे में मिला दिया, तो ये हो गई आपकी सेकंड लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। अगर हम यहाँ से इसको इसके सामने वाले वर्टेक्स से मिला दें, ये हो गई थर्ड लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। तो आपने देखा कि कितनी लाइन ऑफ symmetry होगी। देखो ये तो हो गई इसकी वर्टेक्स के अलोंग, और क्या कर सकते हैं हम, और इसके जो साइड हैं, साइड के मिड पॉइंट्स को अगर हम आपस में मिला दें तो भी लाइन ऑफ symmetry हमारी बन जाएगी, ठीक है। कैसे, अगर इसका ये मिड पॉइंट है और इसका ये मिड पॉइंट है, अगर इन दोनों को आपस में हम मिला देते हैं, देखो ये आप प्रैक्टिकली भी अपने घर पे भी करके देख सकते हो, ठीक है। एक हेक्सागन बनाओ और उस हेक्सागन को ट्राई करो आप, उससे जो है कितनी लाइन ऑफ symmetry आपकी बनती है तो फिजिकली आप चेक कर पाओगे। तो ये हो गया फोर लाइन ऑफ symmetry. अब ये वाली साइड और ये वाली साइड को मिला दो, मिड मिड पॉइंट्स को, ठीक है। तो ये हो गई आपकी फिफ्थ लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। अब ये वाली साइड और ये वाली साइड को मिलाओ तो ये बनेगी आपकी सिक्स्थ लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। ये हो जाएगी सिक्स्थ लाइन ऑफ symmetry. तो आपने क्या देखा कि हेक्सागन के अंदर कितनी लाइन ऑफ symmetry होगी, तो हेक्सागन के अंदर हो गई आपकी सिक्स लाइन ऑफ symmetry. तो एक चीज़ आपने देखी कि जो रेगुलर शेप्स हैं, तो रेगुलर शेप्स के अंदर अगर ट्रायंगल है तो तीन लाइन ऑफ symmetry हो गई, स्क्वायर है तो चार लाइन ऑफ symmetry हो गई, पेंटागन है अगर रेगुलर, रेगुलर मतलब उसकी सारी साइड्स इक्वल हैं, तो यहाँ पे अगर रेगुलर पेंटागन है तो कितनी लाइन ऑफ symmetry आई, टोटल फाइव आई। और अगर हेक्सागन आपने लिया तो उसकी लाइन ऑफ symmetry कितनी आई, सिक्स आई। ठीक है, बाकी आप जो है एट एट ऑक्टागन बना के देखो और नैनोगन बना के देखो, पेंटा डेकागन बना के देखो, और आप चेक करो, खुद चेक करो कि कितनी लाइन ऑफ सिमेट्रीज हो सकती हैं उसकी। ठीक है, ये मैंने लिया है काइट। काइट के अंदर क्या होता है कि ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों इक्वल हैं, ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल है और ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है। तो इसकी कितनी लाइन ऑफ symmetry होंगी, देखो इसकी लाइन ऑफ symmetry सिर्फ एक होगी, ये वाली। ठीक है, इसके अलोंग अगर इसको हम फोल्ड करते हैं तो ये एक दूसरे को ढक लेंगे, तो ये हो जाएगी इसकी काइट की लाइन ऑफ symmetry. ठीक है, आई होप कि ये कंसेप्ट आपको समझ आया होगा लाइन ऑफ symmetry का। ओके, अब यहाँ पे एक छोटा सा जो है कंफ्यूजन होता है कि रिफ्लेक्शन, जैसे मिरर के सामने अगर आप खड़े होते हो, ठीक है, तो मिरर में क्या होता है कि ओरिएंटेशन का डिफरेंस होता है। क्लियर, मिरर में क्या होता है कि ओरिएंटेशन का डिफरेंस होता है। अब यहाँ थोड़ा सा एक कंफ्यूजन क्रिएट ये होता है कि क्या ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है। देखो मैं इसका एक छोटा सा एक एग्जांपल बताता हूँ आपको। जैसे ये एक लेटर एस है, ठीक है, अब ये एस लेटर को हमें चेक करना है कि क्या ये सिमेट्रिकल है लेटर या नहीं है। तो कैसे चेक करेंगे, देखो अगर इसको हम देखते हैं symmetry की तरह से, तो हम क्या करेंगे, इसको फोल्ड करके देख लेते हैं। फोल्ड करके देखेंगे कि क्या ओवरलैप हो पा रहा है कि नहीं ओवरलैप हो पा रहा है। तो यहाँ पे आप देखो, अगर इसको देखो, आप यहाँ से इसको कट कर दो, ठीक है, इसको अगर कट करेंगे, कट करने के बाद में एक ये पोर्शन नीचे रह जाएगा और एक ये पोर्शन ऊपर रह जाएगा। हालांकि ये पोर्शन दोनों देखने में एक जैसे हैं, बट ये सिमेट्रिकल नहीं है। मैं आपको ये चीज़ फिर क्लियर कर रहा हूँ कि सिमेट्रिकल नहीं है। क्यों नहीं है सिमेट्रिकल? क्योंकि हमें फोल्ड करके देखना है। देखो ये मैंने इसको यहाँ से फोल्ड कर दिया तो ये जो देखो इसके पीछे वाली फिगर नहीं दिख रही है, है ना, लेकिन अगर मैं इसको यहाँ से देखूं तो इसके पीछे वाला ये ये पोर्शन मुझे, इसके पीछे वाला भी पोर्शन दिख रहा है, ये पोर्शन दिखाई दे रहा है, है ना। और अगर इसको इस तरह से देखें तो ये वाला पोर्शन भी इसका दिखाई दे रहा है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि सिमेट्रिकल नहीं है। बट अगर मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ और कट करके मैं इसको ऐसे उल्टा घुमा देता हूँ तो आप क्या देखोगे कि ये जो ऊपर वाला पोर्शन है और नीचे वाला पोर्शन है बिल्कुल आइडेंटिकल है। symmetry में और आइडेंटिकल में डिफरेंस होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि ये जो लेटर है वो सिमेट्रिकल नहीं है, इसमें लाइन ऑफ symmetry नहीं आप ड्रॉ कर सकते हो।
क्लियर है कंसेप्ट? ओके। तो सेम कंसेप्ट आपका मिरर में भी होता है। मिरर में क्या होता है कि जैसे आप मिरर के सामने खड़े होते हो तो ये हैंड उठाते हो तो आपको दिखता है ये वाला लेफ्ट वाला राइट वाला, तो उसमें क्या होता है ओरिएंटेशन चेंज हो जाता है। ओरिएंटेशन मतलब कि अगर आप राइट हैंड उठाते हो तो आपको मिरर में ऐसे लगता है कि आपका लेफ्ट हैंड उठ रहा है, ठीक है। तो जैसे आप मिरर के सामने अगर यहाँ पे अगर ये लेटर जो है इस तरह से रखो रखोगे आप एम, ठीक है, और यहाँ पे मिरर रखोगे तो ये लेटर कैसा दिखाई देगा आपको, उल्टा दिखाई देगा। हालांकि यहाँ पे भी आपको बिल्कुल सेम शेप मिलेगी, शेप में डिफरेंस नहीं होगा। अगर ये एम है तो ये भी एम ही होगा, लेकिन ओरिएंटेशन में चेंज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो आप, इसको अगर आप देख रहे हो तो इसका जो फेस है वो वेस्ट की तरफ है और इसका फेस जो है वो ईस्ट की तरफ है, ठीक है। तो ओरिएंटेशन भी हमें ध्यान रखना है symmetry के अंदर। तो इसको कहते हैं हम रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये symmetry नहीं है, ये कैसे, ये क्या चीज़ है, रिफ्लेक्शन है। समझ गई बात। और ये जो लाइन बनी यहाँ पे, इस लाइन को क्या कहते हैं हम, मिरर लाइन कहते हैं। तो symmetry में थोड़ा सा ये आपको ध्यान रखना है, ओरिएंटेशन का ध्यान रखना है, ठीक है, उससे कंफ्यूज नहीं होना है। रिफ्लेक्शन और symmetry दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ओके। अब बात आती है कि symmetry तो हमने पढ़ लिया, लेकिन इसका यूज़ क्या है हमारी लाइफ में। देखो आप रंगोली बनाते हो, जो जो चीज़ें आपको देखने में अच्छी लगती हैं, सिमेट्रिकल शेप्स नॉर्मली देखने में अच्छी लगती हैं। जैसे आप ताजमहल पे जाओगे तो ताजमहल में क्या है, देखो अगर चीज़ों को सिमेट्रिकल बनाया जाए तो उनको देखने में वो अच्छी लगती है। जैसे ताजमहल आप देखने जाओगे तो ताजमहल में क्या है कि उसको सिमेट्रिकल बनाया गया है, है ना। ताजमहल को कैसा बनाया है, सिमेट्रिकल शेप के, सिमेट्रिकल शेप में बनाया गया है। अगर उसको हम आड़ा तिरछा बना देते तो क्या देखने में अच्छा लगता? बिल्कुल नहीं देखने में अच्छा लगता, ठीक है। तो डेली यूज़ में क्या है कि हम, जैसे आप घर में रंगोली बनाते हो तो रंगोली भी कैसी बनाते हो आप, सिमेट्रिकल बनाते हो, है ना, कि भाई देखने में आपको अच्छी लगे, ठीक है। तो इसका आर्किटेक्ट में और बहुत सारे जो है प्रैक्टिकल यूज़ है, symmetry, symmetry के बहुत सारे प्रैक्टिकल यूज़ हैं, ठीक है। अभी तक हमने पढ़ा symmetry के बारे में और लाइन ऑफ symmetry के बारे में, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, एक छोटा सा गेम खेलेंगे यहाँ पे। उस गेम को कहते हैं punching game, ठीक है। तो जैसे मान लेते हैं कि ये हमारे पास हमने क्या लिया, रेक्टेंगल लिया है, ओके, रेक्टेंगल लिया है। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसमें यहाँ पे पंच कर देता हूँ, यहाँ पे मैं एक इसमें पंच कर देता हूँ, हल्का सा छेद कर देता हूँ, ठीक है। तो अब आप क्या देखोगे कि ये जो पंच मैंने किया है, ये जो छेद मैंने किया है, आप देखोगे कि ये बिल्कुल सिमेट्रिकल लगेगा, बिल्कुल आइडेंटिकल लगेगा। ये जो लाइन ऑफ symmetry है, ये वाली हमारी, ये वाली जो हमारी लाइन ऑफ symmetry है, ये वाली, इस लाइन ऑफ symmetry के बिल्कुल इतनी ही डिस्टेंस पे ये, इसकी जो लेंथ अगर आप मेजर करो, यहाँ से यहाँ तक लाइन ऑफ symmetry से इसकी मेजर लेंथ, लेंथ मेजर करोगे तो ये जो लेंथ आएगी सेम लेंथ आपकी ये भी मिलेगी, ठीक है। तो ये यहाँ पे punching game है एक्सरसाइज नंबर 14.1 में। किसी किसी एक्सरसाइज में, किसी किसी क्वेश्चन में क्या दिया होगा आपको कि ये जो पंच दिए होंगे, है ना, पंच आपको दिए होंगे और आपको फाइंड करना है शेप में लाइन ऑफ symmetry. जैसे मान लेते हैं कि एक यहाँ पे एक मैं बना देता हूँ, मान लेते हैं स्क्वायर मैंने लिया है, ठीक है, स्क्वायर ले लिया। अब मैंने क्या किया, एक पंच यहाँ पे है और एक पंच यहाँ पे है, तो आपसे पूछेगा कि भाई ये जो दो पंच हैं ये हमने सिमेट्रिकल पंच बनाए हैं, तो आपको किस लाइन ऑफ symmetry के अलोंग ये पंच हमने बनाए हैं, तो वो लाइन ऑफ symmetry बताओ। तो क्लियरली आपको दिख, दिख रहा है कि अगर मैं इस पेपर को इस तरह से फोल्ड कर दूं और इस लाइन के अलोंग ये पंच लगे हैं, ठीक है, तो आपको फाइंड ये करना है कि अगर ये वाली लाइन ऑफ symmetry आपको फाइंड करनी है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि पंच कहीं दूसरी जगह पे मान लेते हैं, क्वेश्चन किस किस तरीके से दे सकते हैं वो मैं थोड़ा आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मान लेते हैं कि एक पंच आपका यहाँ लगा है और एक पंच आपका यहाँ लगा है, ठीक है। तो अब इसकी लाइन ऑफ symmetry बतानी है कि किस लाइन ऑफ symmetry के अलोंग ये पंच लगा है। तो क्लियरली आप देख पा रहे हो कि अगर मैं इस पेपर को इस तरह से फोल्ड कर दूं, यानी कि along this line of symmetry अगर मैं इसको फोल्ड करता हूं तो ये आपको पंच मिल जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपके 14.1 एक्सरसाइज में दिए गए हैं, तो इन क्वेश्चंस को आपको सोल्व करना है, वो इस तरीके से करना है, ठीक है। और हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। एक दिया होगा आपको कि दूसरा एग्जाम्पल क्या है, given the line of symmetry find the other hole. देखो ये क्वेश्चन इस तरह से भी दे सकता है कि ये एक स्क्वायर है हमारे पास, ठीक है। तो इस स्क्वायर में क्या किया उसने, एक तो दे दिया लाइन ऑफ symmetry और एक ये होल दे दिया, दूसरा होल आपको फाइंड करना है। तो दूसरा होल कहाँ होगा, जितना, जिस लोकेशन में ये लाइन ऑफ symmetry के इधर है उतने ही लोकेशन में लाइन ऑफ symmetry के उधर दूसरा होल होगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका दूसरा होल, ओके। कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे भी दिए होंगे कि ये शेप दे दी इस तरह से उसने जो है एक शेप दे दिया, ओके, और ये दे दिया लाइन ऑफ symmetry, ओके, ये दे दिया लाइन ऑफ symmetry, ये है लाइन ऑफ symmetry. तो आपको इसको जो है शेप को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो लाइन ऑफ symmetry का मतलब क्या है कि जितना उसके लेफ्ट में है उतना ही राइट में है, जितना अप है उतना ही डाउन है। तो ये लाइन ऑफ symmetry दे दी उसने, ये वाली। तो इस शेप को पूरा करना है, तो पूरा कैसे करेंगे, तो इसको हम जितना ये symmetry लाइन के लेफ्ट में है उतना ही लाइन ऑफ symmetry के राइट में होगा। तो ये एग्जाम क्वेश्चन नंबर थ्री है, इस तरह से दिया गया है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर में कुछ लाइन ऑफ symmetry उसने दी है, तो आपको बताना है कि क्या इसमें और भी लाइन ऑफ symmetry हो सकती है। तो क्वेश्चन नंबर फोर हो जाएगा। ओके, अब देखो आपने पढ़ लिया लाइन ऑफ symmetry, अब हम पढ़ते हैं rotational symmetry, ठीक है। rotational symmetry का मतलब क्या होता है उसको थोड़ा देख लो पहले। देखो एक लाइन ऑफ symmetry आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, सो अब पढ़ेंगे हम rotational symmetry. तो rotational symmetry बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको देख लो एक बार, ठीक है। ओके, तो rotational symmetry कैसे पढ़ते हैं, देखो मान लेते हैं कि ये हमारे पास इस तरह की एक शेप है, ओके, इस तरह की शेप है, जैसे नॉर्मली आपके फैन में भी देखते हो कि इस तरह की शेप आपको नज़र आती है। मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। ओके, अगर मैं इसको 90 डिग्री ट्विस्ट कर दूं, 90 डिग्री इसको घुमा दूं, तो ए कहाँ पे आ जाएगा, बी की जगह पे आ जाएगा, बी सी की जगह पे आ जाएगा, सी डी की जगह पे आ जाएगा। मैं इसको क्लॉकवाइज घुमा रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको 90 डिग्री घुमा देता हूँ तो अब ये फिगर कैसी बनेगी, फिगर देखने में आपको ऐसी ही लगेगी, लेकिन उसमें एक्चुअल में पॉइंट चेंज हो गए होंगे, ठीक है। अब ये क्या बन गया होगा, ए यहाँ पे आ गया और बी यहाँ पे आ गया, सी यहाँ पे आ गया और डी यहाँ पे आ गया, ठीक है। फिगर बिल्कुल एक जैसी लगेगी आपको देखने में। तो ये मैंने क्या किया, इसको 90 डिग्री मैंने इसको राइट साइड में ट्विस्ट कर दिया क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये पहला टर्न मैंने दिया इसको, है ना। अब हम इसको दूसरा टर्न देते हैं और देखते हैं कि आखिर क्या होता है। तो जब हम इसको दूसरा टर्न देंगे तो फिगर फिर भी सेम ही रहेगी, लेकिन उसके जो पॉइंट होंगे वो पॉइंट चेंज हो जाएंगे। ए यहाँ था, अब ए यहाँ पे हो जाएगा, बी यहाँ पे हो जाएगा, सी यहाँ पे हो जाएगा और डी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो क्या फिगर में कोई चेंज आया? बिल्कुल नहीं आया। कितने टर्न दे दिया आपने? दो टर्न दे दिए। यहाँ पे भी आपने 90 डिग्री का टर्न दिया है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसको एक और टर्न दे के देखते हैं क्या होता है। तो देखते हैं, एक और टर्न दिया हमने इसको, ठीक है। तो फिगर तो आपकी बिल्कुल एज इट इज़ रहेगी, लेकिन क्या चेंज होगा, खाली पॉइंट चेंज हो जाएंगे। तो अब की बार ए यहाँ हो जाएगा, बी यहाँ हो जाएगा, सी यहाँ हो जाएगा और डी यहाँ हो जाएगा। ठीक है, अभी कितने टर्न आप दे चुके हो, आपने टोटल टर्न दे दिए इसको तीन। ओके, तीन टर्न आपने इसको दिए। अभी हम इसको फिर एक बार घुमा देते हैं, तो एक बार फिर घुमाओगे तो क्या मिलेगा आपको, अभी आप देखोगे इसको इस तरह से, तो एक चीज़ आप यहाँ ऑब्जर्व कर रहे हो कि शेप फिगर में बिल्कुल भी चेंज नहीं आ रहा है। ठीक है, फिगर में चेंज नहीं आ रहा है, देखने में आपको बिल्कुल एक जैसा लग रहा है, आप पहचान नहीं सकते हो। लेकिन इसमें क्या हो जाएगा, अभी ए आपका यहाँ हो जाएगा, बी यहाँ हो जाएगा, सी यहाँ हो जाएगा, डी यहाँ हो जाएगा। तो कितना कितना टर्न दिया आपने, 90 90 डिग्री का टर्न आप देते रहे, है ना। इसमें भी आपने 90 डिग्री का टर्न दिया, तो कितने आपने टोटल रोटेशन कितने दिए आपने, टोटल रोटेशन दिए उसने आपने उसको फोर। ठीक है, तो यहाँ पे दो चीज़ आपको याद रखनी है। देखो पहला चीज़ क्या है कि आपको उतने ही एंगल से टर्न देना है जितने एंगल पे शेप चेंज ना हो। ठीक है, तो पहली चीज़ क्या है आपकी, shape must be identical, identical shape होनी चाहिए पहली चीज़। ठीक है, पहली चीज़ आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। अगर आप इसमें 45 एंगल, 45 डिग्री के एंगल पे इसको ट्विस्ट कर देते तो क्या बन जाता, 45 डिग्री के एंगल पे शेप ऐसी बन जाती। ठीक है, 45 डिग्री के एंगल पे शेप ऐसी बन जाती। लेकिन क्या ये वाली शेप और ये वाली शेप दोनों आइडेंटिकल है? नहीं है। तो पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि शेप जो है उतने ही एंगल से आपको टर्न देना है जितने एंगल पे शेप आइडेंटिकल हो जाती हो। ठीक है, तो shape must be identical for a definite angle turn, definite angle turn, इतना ही एंगल का टर्न देना है जिससे कि आपकी शेप आइडेंटिकल बन सके। तो यहाँ पे देखो दो तीन चीज़ें आती हैं। ऐसी जो symmetry होती है, ऐसी symmetry को हम कहते हैं rotational symmetry. ये किसका एग्जाम्पल हो गया आपका, rotational symmetry का एग्जाम्पल हो गया, क्योंकि हम इसको क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं। ठीक है, इस शेप को हम क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, तो ऐसी symmetry को हम बोलते हैं rotational symmetry. अब इसमें देखो जिस पॉइंट के अलोंग हम इसको रोटेट कर रहे हैं, देखो ये जो फिक्स पॉइंट है, ये वाला पॉइंट फिक्स है, ठीक है, ये वाला पॉइंट के अलोंग हम इसको रोटेट कर रहे हैं। ओके, तो इसको कहते हैं सेंटर ऑफ rotation. ये क्या हो जाएगा आपका, सेंटर ऑफ rotation, ये हो जाएगा Centre of rotation. Okay, यहाँ पे दो तीन टर्म समझ लो आप, इसको कहेंगे हम सेंटर of rotation. और जितने एंगल पे टर्न देने पे वो शेप आइडेंटिकल हो जाती है उस एंगल को कहते हैं angle of rotation. ये हो जाएगा angle of rotation. ठीक है, बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी आपको यहाँ rotational symmetry. तो ये हो जाएगा आपका angle of rotation. अब कितने बार टर्न करने पे वो शेप जो है पहली शेप के अंदर आज आ गई है, जो पहली शेप थी बिल्कुल ऐसी की ऐसी ही शेप बन गई, तो उतने नंबर ऑफ टर्न को हम कहते हैं order of rotation. ठीक है, तो यहाँ पे जो order of rotation आ जाएगा इसका कितना आ जाएगा, order of rotation आ जाएगा इसका फोर, क्योंकि आपने इसको चार बार रोटेट किया और चार बार रोटेट करने के बाद में ये जो शेप है वो बिल्कुल सेम टू सेम आपको मिल जाती है। तो ये तीन चीज़ें यहाँ पे समझने की हैं। पहली चीज़ क्या है, सेंटर of rotation, कि जिस पॉइंट के अलोंग हम उसको घुमाते हैं शेप को वो कहलाती है सेंटर of rotation. जितने एंगल पे घुमाने पे शेप आइडेंटिकल हो जाए उसको कहते हैं हम angle of rotation. और जितने नंबर ऑफ टाइम्स उसको घुमाने पे आपको पहली वाली कंडीशन मिल जाए उसको हम कहते हैं order of rotation. ठीक है, आई बात समझ में? बिल्कुल। चलिए अब इस चीज़ को थोड़ा सा और एग्जांपल्स के थ्रू समझ लेते हैं। ठीक है, अब हम ले लेते हैं एक स्क्वायर। ठीक है, स्क्वायर को देखते हैं कि क्या वो उसका order of rotation क्या होगा और उसका angle of rotation क्या होगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम अभी बिल्कुल प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा, प्रैक्टिकली करके देखेंगे हम कि आखिर क्या होगा। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं स्क्वायर की, तो स्क्वायर हमारा ये ले लिया हमने स्क्वायर। ठीक है, इसमें मान लेते हैं कि ये पॉइंट हमने कोई P लिया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको 90 डिग्री रोटेट कर देता हूँ। इसको मैं कर रहा 90 डिग्री रोटेट राइट साइड में, तो ये P यहाँ पे आ जाएगा। देखो स्क्वायर में चारों साइड इक्वल होती है, तो ये P आ जाएगा आपका इधर। तो अब ये स्क्वायर जो है इस तरह बन जाएगा, बट आपको देखने में कोई डिफरेंस नजर आएगा? बिल्कुल नहीं डिफरेंस नजर आ जाएगा। आएगा आपको ये वाली शेप और ये वाली शेप दोनों आइडेंटिकल लगेंगी। अब इसको एक टर्न और दे देते हैं 90 डिग्री का, तो 90 डिग्री का टर्न देंगे तो भी ये शेप आपको आइडेंटिकल ही मिलेगी, बट P शिफ्ट होता रहेगा, है ना। कितने टर्न दे दिया आपने, एक टर्न दिया, दो टर्न दिए। अब मैं इसको और 90 डिग्री का टर्न दे देता हूँ, तो 90 डिग्री का एक और टर्न देंगे तो ये P जो है आपका यहाँ था, अब P आपका यहाँ पे हो जाएगा। कितने टर्न हो गए टोटल, हो गए आपके थ्री टर्न। एक टर्न और दे दो इसको, तो एक टर्न और देंगे तो P कहाँ आ जाएगा, P यहाँ पे आ जाएगा, है ना।
तो एक टर्न और दिया इसको 90 डिग्री का, तो ये कौन सा टर्न है, ये फोर्थ टर्न है। तो आपने क्या देखा यहाँ पे कि सेंटर ऑफ rotation तो हो गया इसका ये, है ना, ये हो गया इसका सेंटर ऑफ rotation. और angle of rotation कितना हो गया, कितने एंगल से घुमा रहे हैं हम उसको कि आपकी जो शेप है वो आइडेंटिकल रहती है। angle of rotation आ गया इसका 90 डिग्री, ठीक है। और order of rotation कितना हुआ, order of rotation कितना हुआ, ये हो गया आपका फोर, मतलब चार बार उसको घुमाना पड़ रहा है हमें, जिससे कि वो पुरानी शेप में, मतलब जहाँ से आपने शुरू किया था वहीं पे आ जाती है। तो ये बात हुई स्क्वायर की। अब हम बात करेंगे किसकी, अब हम बात कर देते हैं रेक्टेंगल की, ठीक है। ये प्रैक्टिकली भी मैं आपको दिखाऊंगा करके, ओके। अब बात कर लेते हैं हम रेक्टेंगल की। तो रेक्टेंगल के लिए order of rotation क्या होगा वो बात करते हैं। तो मान लेते हैं कि ये यहाँ से शुरू करते हैं, जिससे कि पूरा ये एक ही लाइन में हो जाए हमारा, ठीक है। ये मान लेते हैं हमारे पास एक रेक्टेंगल है, ओके। ये हो गया इसका पी पॉइंट, ओके। अब हम इसको देखो, अगर मैं इसको 90 डिग्री टर्न देता हूं तो ये कैसा हो जाएगा, ये कुछ ऐसा बनेगा, ये कुछ इस तरह से बन जाएगा, है ना। और यहाँ पे हो जाएगा आपका P। तो अभी आप मुझे बताओ कि क्या ये वाली शेप और ये वाली शेप देखने में आइडेंटिकल है? नहीं है। आइडेंटिकल तो है, लेकिन इसका ओरिएंटेशन चेंज हो गया है ना। यहाँ आप देख रहे हो कि ये वाली लेंथ है, है ना, यहाँ आप देख रहे हो ये लेंथ है और ये ब्रेथ हो गई है, तो ओरिएंटेशन इसका चेंज हो गया। तो symmetry में क्या ध्यान रखना है आपको कि ओरिएंटेशन चेंज नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि अब मैं इसको और 90 डिग्री टर्न दे देता हूं एक, तो 90 डिग्री और टर्न दिया तो क्या होगा, अब ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है। और P कहाँ पे आ गया, P यहाँ पे आ जाएगा, समझ गए बात। तो आप क्या देख रहे हो कि इसको हमें 90 डिग्री टर्न नहीं देना है, इसको हमें कितना डिग्री टर्न देना है, 180 डिग्री टर्न देना है, तब ये वाली शेप और ये वाली शेप आइडेंटिकल बनेगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि भाई इसमें आपको 180 डिग्री का एंगल का टर्न देना है, क्योंकि आपको क्या ध्यान रखना है कि आपकी शेप जो है वो आइडेंटिकल होनी चाहिए।
ओके, उसका ओरिएंटेशन भी चेंज नहीं होना चाहिए। तो 180 डिग्री टर्न दिया तो इस तरह आ गया। अब क्या करना पड़ेगा आपको, कितने टर्न दिए आपने, एक टर्न दे दिया। अब क्या करो, इसको एक टर्न और दो। आपने देखा कि 90 डिग्री टर्न देने से तो बात नहीं बन रही है, आपको 180 डिग्री ही टर्न देना पड़ेगा। तो आपने जब दूसरा 180 डिग्री टर्न दोगे तो तब कैसा बनेगा शेप, तब ये शेप ऐसी बन जाएगी फिर अगेन, है ना। तो अगर ये शेप फिर ऐसी बन जाएगी तो इसका मतलब क्या है कि ये वाली शेप और ये वाली शेप दोनों कैसी हो जाएंगी, आइडेंटिकल हो जाएगी। तो कितने रोटेशन दिए आपने, एक रोटेशन यहाँ पे दिया था और दूसरा रोटेशन आपने यहाँ पे दिया है। तो इसकी बात करें तो यहाँ पे ये हो जाएगा सेंटर ऑफ rotation और angle of rotation हो जाएगा 180 डिग्री, 90 डिग्री नहीं होगा, 180 डिग्री होगा, ठीक है। और न-, order of rotation कितना होगा इसका, 2 होगा। क्लियर है? ओके, वेरी गुड। अब हम बात करेंगे एक इक्विलेटरल ट्रायंगल की, ठीक है। इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात करेंगे कि उसमें angle of rotation क्या होगा, order of rotation क्या होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है, तीनों साइड्स उसकी इक्वल होती है, ठीक है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में ये हो गया हमारे पास एक equilateral triangle A B C, okay. Equilateral triangle की एक खास बात और होती है कि इसका जो हर एक एंगल होता है वो 60 डिग्री का होता है, ओके। तो अगर हम इसको देखो कितने डिग्री पे हम इसको टर्न करें कि शेप आपकी बिल्कुल एज it is रह जाए, ओके। तो कैसे देखेंगे हम इसको, अगर इसको हमें देखो ये वाला जो एंगल होता है इसका, ये वाला एंगल होता है इसका 120 डिग्री, ओके। कितना होता है 120 डिग्री। क्यों होता है 120 डिग्री? क्योंकि ये एंगल होता है इसका 60 डिग्री, तो लीनियर पेयर बनेगा, तो लीनियर पेयर बनेगा 180 डिग्री का, ओके। तो हम इसको कितने एंगल ट्विस्ट करते हैं, अगर मैं इसको 120 डिग्री ट्विस्ट कर देता हूं तो 120 डिग्री ट्विस्ट करने पे क्या बनेगा, इस तरह की ये शेप बनेगी। शेप आपकी आइडेंटिकल रहेगी, बट सी यहाँ आ जाएगा, बी यहाँ आ जाएगा और ए पहुंच जाएगा ऊपर, ठीक है। ए कहाँ पहुंच जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा, ओके। तो अब यहाँ पे क्या देख रहे हो आप, पहला टर्न आपने दिया तो इस तरह का आपको शेप मिली। शेप कैसी है, आइडेंटिकल है, दोनों बिल्कुल देखने में आपको एक जैसी लग रही है, बट उसमें क्या है, पॉइंट एक्चुअली पॉइंट चेंज हो चुके हैं, है ना, बट शेप आइडेंटिकल है। तो rotational symmetry का पहला कंसेप्ट क्या है कि शेप आइडेंटिकल रखनी है आपको। तो आपने ये पहला टर्न दिया। जब आप दूसरा टर्न दोगे कितने डिग्री पे, अगेन फिर 120 डिग्री पे टर्न देना है, तो 120 डिग्री पे टर्न दोगे तो अब ये शेप कैसी बन जाएगी, शेप आइडेंटिकल ही रहेगी, लेकिन उसके जो ए यहाँ पे हो जाएगा, बी ए यहाँ था, ए उधर आ गया, यहाँ पे सी हो जाएगा और ऊपर आ जाएगा आपका बी। कितने टर्न दे दिया आपने? दो टर्न आप दे चुके हो, ठीक है। अब एक तीसरा टर्न दे देते हैं, तो तीसरा जब टर्न दोगे आप तो तीसरे टर्न में कुछ शेप जो बनेगी वो इस तरह से बनेगी, है ना। उसमें क्या देखोगे आप, ए यहाँ पे आ जाएगा और बी यहाँ पे आ जाएगा और सी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हो कि आपको तीन टर्न दिए जब आपने, तो आपका जो ट्रायंगल है वो बिल्कुल आपको पहले वाला ट्रायंगल मिल जाता है। तो यहाँ पे जो सेंटर ऑफ rotation तो ये है, इसके अलोंग आप घुमा रहे हो इसको, है ना, ओके, सेंटर ऑफ rotation ये हो गया। अब angle of rotation क्या होगा? angle of rotation आ गया 120 डिग्री। order of rotation क्या हो गया? order of rotation आ गया आपका 3, ठीक है। इसी तरह से आपके पास बहुत सारी ऐसी शेप्स हो सकती हैं जिनके आप जो है order of rotation, centre of rotation, ये चीज़ें आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो ये है all about your rotational symmetry, okay. अब मैं कुछ होमवर्क आपको देता हूं और आपको कमेंट बॉक्स में जाके मुझे बताना है कि ये जो शेप्स मैं दे रहा हूं, ये जो क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं आपको, इनकी rotational symmetry, order of symmetry आपको बताना है, ठीक है। Order of symmetry and angle of symmetry. जरूरी नहीं है कि किसी शेप का, अ, rotational symmetry पॉसिबल है, ऐसा भी हो सकता है कि उसका rotational symmetry पॉसिबल ना हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दो क्वेश्चन आपको देता हूँ और आपको बताना है कि angle of symmetry कितना है, सॉरी order of symmetry कितना है, सिर्फ आपको ये बताना है order of symmetry and, uh, angle of rotation, ठीक है। तो एक शेप मैंने बनाई आपकी, एक क्वेश्चन में आपको देता हूँ इस तरह से, ठीक है। ये एक शेप है, ये ए है और ये बी है। तो इसका बताना है आपको order of rotation कितना है, order of rotation and angle of rotation, ठीक है। दोनों चीजें आपको बतानी है। एक मैं बी क्वेश्चन आपको देता हूं, ठीक है। बी क्वेश्चन में क्या है, इस तरह की एक शेप है और ये शेप जो मैं बना रहा हूं सब आइडेंटिकल शेप है। स्टार देखा है ना, इस तरह का, ठीक है। तो इसका बताना है आपको order of rotation and angle of rotation. ठीक है, दोनों का बताना है। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे कमेंट कर पाते हैं, कितने बच्चे इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाते हैं। ठीक है, पहले वाला आसान है, दूसरे वाला थोड़ा सा डिफिकल्ट मैंने बनाया है, जिससे कि मुझे पता चले कि ये चैप्टर आपको कितना समझ में आया है। ठीक है, उसके बाद और भी आपकी बुक में ट्राई दीज भी दिए हैं, वहाँ पे भी जाके आप ये क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हो। सोल्व करो, कोई डाउट आते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखो, आपको इस इनके डाउट का जवाब दिया जाएगा। ठीक है, अभी हम बात करेंगे कि क्या हमेशा rotational symmetry और लाइन ऑफ symmetry होना ज़रूरी है या पॉसिबल है। देखो, कुछ ऐसी भी शेप्स होती हैं जिसमें rotational symmetry होती है, लाइन ऑफ symmetry नहीं होती है, और लाइन ऑफ symmetry होती है, rotational symmetry नहीं होती है, और कुछ ऐसी शेप्स होती हैं जिसमें दोनों की दोनों ही होती है। ठीक है, जैसे अभी हमने देखा कि ये हमने क्या लिया, स्क्वायर लिया है। तो स्क्वायर में आपने क्या देखा कि लाइन symmetry भी होती है और rotational symmetry भी होती है। मैंने आपको बताया अभी अभी कि लाइन ऑफ symmetry इसमें कितनी होती है, चार होती है। तो लाइन symmetry भी है इसमें, इसमें rotational symmetry भी है, जिसका order of rotation चार चार था और angle of rotation था 90 डिग्री। ठीक है, अभी हम कुछ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि आखिर उनमें angle of rotation होता है कि नहीं होता है, लाइन ऑफ symmetry होती है कि नहीं होती है, होती है तो कितनी होती है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो पहला लेटर हम शुरू करते हैं, पहला लेटर से शुरू करते हैं। ये लेटर कौन सा है हमारे पास, जेड एक लेटर है। ठीक है, जेड हमारा, जेड हमने एक लेटर लिया है। तो इस जेड लेटर की क्या लाइन ऑफ symmetry पॉसिबल है कि नहीं है, वो हम चीज़ देखने वाले हैं। ठीक है, तो लाइन ऑफ symmetry देखने का तरीका क्या है कि इसको हम फोल्ड करते हैं किसी पर्टिकुलर लाइन के अलोंग, जहाँ पे वो दोनों शेप एक दूसरे को ढक लें। तो मुझे क्या दिख रहा है, मुझे लगभग ऐसा दिख रहा है कि भाई इसके अलोंग इसको हम थोड़ा फोल्ड करके देख लेते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो हम इसको यहाँ पे हमने इसको फोल्ड कर लिया। तो यहाँ पे जब आप इसको फोल्ड करोगे तो आप क्या देखोगे कि ये वाला पीछे वाला पोर्शन आपको दिखेगा। ठीक है, ये पोर्शन आपको दिख रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये लाइन ऑफ symmetry इसमें पॉसिबल नहीं है। तो अब हम क्या देखते हैं, अब हम देख लेते हैं कि भाई क्या angle of symmetry, क्या जो है rotational symmetry इसके अंदर पॉसिबल है। बिल्कुल देख लेते हैं। देखो ये हमारे पास क्या है, जेड शेप है, जेड लेटर है। तो हम क्या करते हैं, इसको टर्न करते हैं, ठीक है। टर्न कितना करा हमने, 90 डिग्री टर्न करते हैं पहले, तो 90 डिग्री टर्न करेंगे तो क्या बनेगा, एन बन जाएगा, है ना। अगेन फिर इसको, तो हमें क्या चाहिए, हमें जेड ही चाहिए। अगर जेड लेटर से हमने शुरू किया था तो rotational symmetry का कंसेप्ट क्या है कि जेड लेटर से अगर शुरू किया है तो जेड ही हमें चाहिए। तो अब यहाँ पे क्या देखते हैं, 90 डिग्री टर्न किया तो एन बन गया, नहीं चाहिए, नहीं चलेगा। दूसरा हमने 90 डिग्री टर्न किया तो क्या मिल गया आपको, जेड मिल गया। इसका मतलब क्या है कि इस जेड का order of rotation कितना हुआ, इसका order of rotation कितना हुआ, टू हुआ, है ना भाई। दो रोटेशन करने पे देखो, अब मान लेते हैं यहाँ पे एक आ, मैं इस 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 एंड पे मैं एक डॉट बना देता हूँ, ठीक है। इस एंड पे मैंने एक डॉट बना दिया, ओके। तो अब हम इसको 180 डिग्री टर्न करते हैं, तो 180 डिग्री टर्न किया मैंने इसको, तो अब भी ये जेड ही है, लेकिन पहले वाला जेड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे डॉट मैंने कहाँ बनाया था, ऊपर बनाया था। तो यहाँ पे एक रोटेशन दिया मैंने इसको, कितना रोटेशन, 180 डिग्री का रोटेशन दिया, तो जेड तो मिल गया आपको, आइडेंटिकल तो मिल गया, लेकिन आपने पहचान बनाई थी कि डॉट यहाँ पे है, है ना। तो एक बार के टर्न में आपको सेम टू सेम जेड नहीं मिला जो आपने पहले लेके चले थे। दूसरा टर्न दोगे तो आपको सेम टू सेम जेड मिलेगा। इसका मतलब क्या है कि इसका order of rotation कितना है, टू है। दो टर्न देने के बाद आपको पहले वाला जेड मिला है, लेकिन इसका angle of symmetry कितना होगा, angle of symmetry इसका होगा 180 डिग्री। समझ में आई बात? बट इसमें लाइन ऑफ symmetry नहीं होगा। अब एक दूसरा लेटर ले लेते हैं हम, लेटर एक ले लेते हैं एस, ठीक है। देखो मैंने आपको क्या किया, प्रैक्टिकली मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, कंसेप्ट क्लियर हो जाए। ये मैंने एक एस लेटर लिया है। अब एस लेटर का मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि एस लेटर में जो है लाइन ऑफ symmetry नहीं होती है, है ना। तो अब ये देख लेते हैं इसमें कि rotational symmetry होती है कि नहीं होती है। ये हमारे पास क्या है, एस लेटर है, ठीक है। एस लेटर को अब हम 90 डिग्री टर्न करके देखेंगे तो 90 डिग्री टर्न करेंगे तो इस तरह का शेप मिलेगा। तो ये तो जो हमारा शेप था एस, एस वो नहीं है, तो 90 डिग्री में तो नहीं मिल रहा है हमें, बट हम इसको 180 डिग्री टर्न करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एस मिलेगा। लेकिन पहले वाला एस नहीं मिलेगा क्योंकि उस एस में ये डॉट कहाँ था, ऊपर था, है ना। तो 180 डिग्री में आपको जो है सेम टू सेम शेप तो मिल जाएगी, बट बिल्कुल एग्जैक्ट शेप नहीं मिलेगी क्योंकि उसमें डॉट जो है ऊपर की साइड था, है ना। इसका ओरिएंटेशन चेंज हो गया, लेकिन रहेगा ये ऐसी। तो कितने एंगल पे इसका ओरिएंटेशन चेंज हुआ और कितने एंगल पे आपको आइडेंटिकल शेप मिली, आपने घुमाया 180 डिग्री टर्न किया तो आपको ये मिल गया। दूसरा 180 डिग्री टर्न करोगे तो आप जो पहले वाले एस को लेके चले थे वो पहले वाला एस ही आपको मिल गया, क्योंकि उसमें डॉट हमने कहाँ लगाया था, ऊपर लगाया था, ठीक है। तो आपने क्या देखा है यहाँ पे कि इसमें लाइन symmetry नहीं है बट rotational symmetry इसके अंदर मौजूद है, ठीक है। एक लेटर और हम देख लेते हैं, इस बार हम लेके चलते हैं एच लेटर को, ठीक है। एच लेटर को हम लेके चलते हैं और मैंने एक मार्क बना लिया यहाँ पे। एच लेटर हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एच लेटर में क्या पढ़ा हमने कि इसमें लाइन ऑफ symmetry होती है। कितनी लाइन ऑफ symmetry होती है, इसको हम ऐसे भी फोल्ड कर सकते हैं और इसको हम ऐसे भी फोल्ड कर सकते हैं। तो इसमें कितनी लाइन ऑफ symmetry हुई, इसमें टोटल हुई टू लाइन ऑफ symmetry. और अब इसकी rotational symmetry के बारे में बात करते हैं। तो rotational symmetry क्या है कि एच को हमने यहाँ पे मार्क कर लिया मैंने, तो इसमें 90 डिग्री रोटेट करोगे ये बनेगा, 180 डिग्री रोटेट करोगे तो फिर से एच मिल जाएगा। तो इसका, इसको जो है टोटल आपको दो टर्न लगवाने पड़ेंगे। दो टर्न कितने कितने, 180 डिग्री के टर्न लगवाने पड़ेंगे आपको। तो दो टर्न में ये जो है पहले वाली शेप में मिलेगा आपको। इसका मतलब क्या है कि इसका order of rotation कितना है, टू है। angle of rotation कितना है, 180 डिग्री है। एक और लेटर देख लेते हैं हम, ई। ई लेटर हम ले लेते हैं। ई लेटर को मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि ये सिमेट्रिकल होगा, लाइन ऑफ symmetry इसमें होती है। लाइन ऑफ symmetry क्या कहाँ पे होती है इसमें, अगर मैं इसको इस तरह से फोल्ड कर दूं तो ये बन जाएगी इसकी लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि लाइन ऑफ symmetry कहाँ पे होती है इसकी, ये हो गई इसकी लाइन ऑफ symmetry. ये जो बीच वाली जो लाइन है ना, इसके बीचों बीच जो लाइन बनेगी वो हो जाएगी इसकी लाइन ऑफ symmetry. अब हम देख लेते हैं इसकी rotational symmetry. Rotational symmetry देखो, यहाँ पे हमने इसको मार्क कर लिया, ओके। अगर हम इसको 90 डिग्री टर्न करते हैं तो ये बनता है, 180 डिग्री टर्न करते हैं ये बनता है, और 270 डिग्री टर्न करते हैं बनता है, और 360 डिग्री टर्न करते हैं तो ये बनता है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि आपको 360 डिग्री टर्न करना पड़ रहा है तभी आपको ई मिलेगा। इसका मतलब क्या है कि इसमें rotational symmetry नहीं है, है ना। वैसे तो किसी भी ऑब्जेक्ट की आप rotational symmetry देखोगे तो 360 डिग्री पे तो वो आपको 360 डिग्री घुमाओगे तो आपको सेम टू सेम शेप मिल जाएगी, है ना, आइडेंटिकल शेप मिल जाएगी। तो वैसे तो देखा जाए तो हर एक शेप की rotational symmetry वन होती है, order of rotation वन होता है, लेकिन हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे जिसका order order of rotation one है। वन तो सभी का होता है। तो यहाँ पे आपने देखा कि इसकी लाइन ऑफ symmetry तो है इसके अंदर एक है, बट इसकी rotational symmetry नहीं है, rotational symmetry ये एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। अब एक और लेटर के बारे में देख लेते हैं। लेटर कौन सा लिया मैंने, सी एक लेटर ले लिया, ठीक है। ये लेटर लिया मैंने सी। सी के अंदर क्या देखोगे, लाइन ऑफ symmetry होता है, क्योंकि अगर मैं इसको ऐसे फोल्ड कर दूं तो ये ढक जाता है, एक दूसरे के पीछे नहीं दिखेगा आपको। तो ये हो जाएगा इसका लाइन ऑफ symmetry. ये जो लाइन मैंने ड्रॉ करी है ये हो जाएगी लाइन ऑफ symmetry. अब हम देख लेते हैं कि rotational symmetry एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है। हम इसको 90 डिग्री टर्न देते हैं, ये बनेगा, सी नहीं बना, है ना। तो यहाँ दिया, यहाँ भी नहीं बना सी, यहाँ दिया, यहाँ भी सी नहीं बना, तो ये सी बना 360 डिग्री में जाके। इसका मतलब क्या है कि इसकी भी rotational symmetry एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। और भी आपके जो है बुक में क्वेश्चन दिए हैं तो आप उनकी भी rotational symmetry चेक कर सकते हो। जेड एस एच ये मैंने आपको बता दिए। ओ, ओ एक लेटर है जिसकी रोटेशनल ऑफ symmetry, देखो इस ओ के अंदर लाइन ऑफ symmetry भी बहुत सारी होती हैं, लाइन ऑफ symmetry भी अनकाउंटेड होती है, उसमें आप काउंट नहीं कर सकते हो, ठीक है। ओ क्या है? O is a circle. Circle के अंदर बहुत सारी लाइन ऑफ symmetry होती हैं। कोई भी लाइन अगर उसके सेंटर से होके गुजरेगी तो वो इसकी लाइन ऑफ symmetry हो जाएगी। इस पेपर को अगर ऐसे फोल्ड करोगे तो ये, ये जो है आइडेंटिकल बनेंगे। तो कोई भी लाइन, अब इसमें क्या कोई limited number of line draw कर सकते हैं? कितनी भी लाइन आप ड्रॉ कर दो, मतलब कितने भी रेडी, कितने भी आपके इसके डायमीटर जितने भी होंगे, डायमीटर के अलोंग ये हमेशा सिमेट्रिकल रहेगा, यानी कि हर एक डायमीटर इसका जो है वो लाइन ऑफ symmetry होगा। तो इसमें नंबर ऑफ symmetry कितने हो सकते हैं? इनफाइनाइट हो सकते हैं, कोई इसमें counted, countless infinite line of symmetry हो सकती है इसमें, ठीक है। rotational symmetry क्या है? rotational symmetry इसका जो है, अगर ये पॉइंट यहाँ पे ए था, ठीक है, ए को आपने इसमें infinite angle of rotation, angle of rotation इसमें कुछ भी हो सकता है, ठीक है। angle of rotation देखो, इसको चाहे एक डिग्री घुमाओ, चाहे दो डिग्री घुमाओ, चाहे 90 डिग्री घुमाओ, ये आपको सर्किल है तो सर्किल ही रहेगा, ओ है तो ओ ही रहेगा। इसका मतलब है कि angle of rotation इसमें जीरो से लेके, अ, और 360 डिग्री के बीच में कुछ भी हो सकता है, जीरो से लेके 360 डिग्री के बीच में कुछ भी हो सकता है। तो इसका angle of rotation जो है फिक्स नहीं कह सकते हो आप, क्योंकि कितने भी डिग्री पे आप इसको घुमाओगे तो आपको सेम सर्किल या सेम ओ मिलने वाला है, ठीक है। order of rotation क्या होगा? order of rotation भी इसका आप फाइंड नहीं कर सकते हो, क्योंकि कितनी, कितने, क्योंकि जब इसका angle of rotation ही नहीं है तो order of rotation भी इसका नहीं होगा। समझ गए बात को? तो इसमें लाइन ऑफ symmetry बहुत सारी हो सकती हैं, तो ना तो इसका angle of rotation होता है, अ, मतलब कोई भी एंगल इसका angle of rotation हो सकता है, और इसका order of rotation नहीं होता है, फिक्स नहीं होता है। समझ गए बात? तो ये बात हुई ओ के बारे में, ठीक है। अब आपकी 14.3 जो एक्सरसाइज है, 14.3 एक्सरसाइज में कुछ एग्जाम्पल, कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, उसमें आपको बताना है कि स्क्वायर का सेंटर ऑफ rotation क्या होगा, order of rotation, angle of rotation, rectangle, rhombus, equilateral triangle, regular hexagon, circle, semi circle. तो इन सब के आपको order of rotation, ये सब चीज़ें बतानी है। तो यहाँ पे आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। चैनल को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ, जिससे कि आपको अर्ली नोटिफिकेशन मिल सके। कोई कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। Thank you very much. देखते रहिए math kingmaker.